कि रेनोल्ड डस्टर कि इस गाड़ी में फॉल्टे की गाड़ी ये स्टार्ट नहीं हो रहा है कभी-कभी स्टार्ट हो जाता है कभी-कभी स्टार्ट नहीं होता है तो चलिए स्टार्ट करते अभी गाड़ी स्टार्ट हो गया है और ये हिटर का लाइक वो दिखा रहा है स्केनिंग चाल हुए इसमें कोई फॉल्ट कोड नहीं आ रहा है दूसरा स्केनर लगा है और यह फॉल्ट दिखा रहा है P0336 पावर ट्रोन क्रेंक साथ पोजिशन सेंसर ए सर्किट रेंच प्रफॉमंस फाइनली फॉल्ट हम को मिल गया है गाड़ी का जो स्टार्टिंग का प्रोबलम था वो अनीशन का वह सौल हो गया है यह सेंसरओ हमने रीप्लेस कर दिया है उसका मै लोकेशन आपको दिखा देता हूँ यह गेर बॉक्स की उपर की साइड है इसका सेंसर का लोकेशन है तो न्यूजेंसर हमने फिटेंग कर दिया है और प्रोबलम सोल हो गया है फोल्ट यह आ ख्राइंख सैंसर का था वो हमने रिप्लेस कर दिया और कभी-कभी वह हीन्चर का लाइट अन रहता था और कभी-कभी चला जाता था कि यह फोल्ट था गाड़ी में हमने ये ट्रेंक का सेंसर चेंज कर दिया है और प्रोब्लम सोल हो गया है तो दोस्तो वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना